दबा हुआ खजाना जुम्रू जुम्री तलईया में रहता था वो वहाँ अपने माता, पिता और अपनी बहन के साथ रहता था जुम्रू पढ़ाई लिखाई में बहुत ही होश्यार था और उसे नएनी चीजों का अविश्कार करने की बहुत इच्छा थी वो जब देखो अपने घर से पुराना समान लेकर नए ने चीजों के अविश्कार किया करता था उसे स्कूल में हमेशा साइंस प्रतोंगिता में इनाम मिला करता था लेकिन उसकी इस आदद से उसके पिता बहुत गुस्सा हुआ करते थे अरे जुमरो ये अविश्कार करना बंद कर दे भाई, मेरे पास इतने पैसे नहीं है तेरे अविश्कार के लिए कुछ ऐसे बढ़ाई कर जिससे तुझे कुछ आगे नौकरी में मदद मिले क्या पापा, आप तो हमेशा नाराज होते रहते हैं देख ले न, एक दिन ऐसा आविश्कार करूँगा कि आपका सर गर्व से उचा हो जाएगा और खूब पैसे मिलेंगे बिल्कुल ऐसा ही होगा, मेरा बच्चा कितनी मेहनत करता है, आप तो इसे ऐसे ही कहते रहते हैं आज कल के बच्चे बहुत समझदार हैं, देख ले न, ये एक दिन जो कह रहा है, करके ही दिखाएगा एक दिन जब जूमरू स्कूल से वापिस आता है, तो वो देखता है कि उसके गाउं के तलाब के पास बहुत सारे लोग इकठा हुए थे जूमरू पास जाकर देखता है, तो उसे पता चलता है कि वो गाड़ियां सरकारी गाड़ियां थी और वो लोग पुरातत्तो विभाग से आये थे, वे यहां छानबिन करने आये थे, ताकि उन्हें तलाब के नीचे दबे हुए किले के बारे में पता चल सके जिसके बारे में मना जाता है कि उसमें बहुत सारा खजाना था जूमरू घर जाकर इस बारे में अपनी मा से पूछता है मा, क्या ये बात सच है कि हमारे गाओं के तालाब के नीचे एक खजाना चुपा हुआ है, वो कोई पुराना किला है हाँ बेटा, सुना तो हमने भी ऐसा ही है बुजूर्गों से, मगर देखा कभी नहीं मा तु देख लेना, ये खजाना एक दिन मैं ही निकाल कर दिखाऊंगा ये बात सुनकर उसके पिता हंसते हुए कहते है हाँ बेटा, जो काम बड़े बड़े ओफिसर ना कर सके वो कम तुम करोगे ठीक है, लगे रहो जुमरू बड़ी लगन से खजाना ढूनने के लिए कोई तरकीव लगाने लगता है और वो एक दिन ऐसी मशीन बनाता है जो पानी और जमीन के नीचे दबे हुई किसी भी धातों के बारे में पता लगा सकती थी वो अपनी मशीन को लेकर तालाव के पास घूमने लगता है तब ही अचानक एक जगा जाकर उसकी मशीन आवाज करने लगती है अपनी मशीन के संकेत देखकर जूमरू खुश होकर घर आता है और वो सारी बात अपनी मा को बताता है उसकी मा जूमरू को लेकर गाउं के सरपंच के पास जाती है उनकी बात सुनकर गाउं के सरपंच कहते है बेटा जूरू अगर तुम्हारी बाद सही निकली तब तो हमारे गाउं के दिन बदल जाएंगे गाउं के सभी लोग मिलकर तलाब के नीचे खुदाई करते हैं और काफी कहराई तक खुदाई करने के बाद तुने किले के बारे में पता लग जाता है किला और खजाना मिलने के बाद गाउं के सर्मज सरकारी पुरा तत्तव विभाग के लोगों को सूचना देते हैं सरकार किले और सारे खजाने पर कबजा कर लेती है लेकिन वो गाउं की भलाई के लिए काफी पैसा देती है और साथ में जुमरू और उसके परिवार को एक बड़ा इनाम दिया जाता है इनाम मिलने के बाद जुमरू खुश होकर अपने पापा से कहता है देखा पापा, मैंने तो कहा ही था कि पैसे भी आएंगे और नाम भी रोशन करूँगा आप दोनों का हाँ बेटा, आज मैं बहुत खुश हूँ कि तुने मुझे गलत सावित किया बस ऐसे ही पढ़ो और जिन्दगी में आगे बढ़ो सोनपूर में रामू नाम का एक आदमी अपनी पतनी रमोना के साथ रहता था उसके पास बहुत पैसा था लेकिन वो सारा पैसा गलत काम करके कमाता था उसके कई तरह के गलत धंदे थे जैसे गैर कानूनी शराब बेचना, सोने चांदी की स्मगलिंग करना और जुवे के अड़े आदी उसकी पतनी रमोना उसे हमेशा टोकती थी सुनो जी, ये गलत काम करने बंद कर दो नहीं तो किसी दिन हम बहुत बुरे भस जाएंगे अरे तुम क्यों फिकर करती हो, मुझे कौन पकड़ेगा मैं बड़ी चलाकी से अपना पैसा चुपाता हूँ अपनी चलाकियों के कारण रामू काफी समय तक पुलिस से बचता रहा अब उसके पास काफी सोना चांदी और पैसा इकठा हो गया था इतना पैसा देखकर उसे चिंता सताने लगी कि वो इतना पैसा कहां चुपाए क्या बात है क्या सोच रहे हूँ सोचना क्या है रमोना मुझे लगता है पुलिस कभी भी मुझे पकड़ने आ सकती है बस मुझे यही चिंता है कि इतना सोना चांदी पैसा में कहां चुपाऊं तुम ही कुछ तरकीब लगाओ क्यों ना आप इस सारे सोधे से एक सोने का बड़ा घर ही बनवालो सब लोग सोचेंगे ये सुनहरा घर है लेकिन उसके अंदर सारा सोना चुप जाएगा जब कभी जरूरत पड़ेगी तो उसमें से ले लेंगे हाँ ये तुमने ठीक कहा मैं ऐसा ही करता हूँ रामू अगले ही दिन से एक सोने का घर बनाने में लग जाता है वो गाओं से काफी अच्छे मज़ूरों को बुला कर लाता है और उन्हें काफी धन देने का लालत देकर अपना काम करवाता है वो अपने घर में मिट्टी की इंटो की बजाए सोने की इंटो का इस्तेमाल करता है और कई जगा खाली दिवारे बना कर उसमें पैसा च्पा देता है वो अपने घर के खिड़की दरवाजे भी सोने के बनाता है एक महीने के अंदर उसका सोने का घर बनकर सियार हो जाता है क्या सहाब आपने तो कहा था कि ज़्यादा पैसा देंगे और इतने कम पैसे अरे तुम्हें जो मिल रहा है वो ले लो और जाओ यहां से रामू से नाराज होकर सभी मजदूर पुलिस के पास जाते हैं और पुलिस को रामू के सारे काले धन के बारे में भी बता देते हैं कि उसने कहां कहां सोने की इंट लगाई है कहां कहां पैसा चुपाया है पुलिस रामू के घर पहुंचती है अरे सहब आप यहां आईए आईए मेरे ने घर में आपका स्वागत है हाँ हाँ रामु साहब स्वागत तो आपका हम करेंगे अपने थाने में पुलिस गहराई से पूरे घर की छान बीन करती है और मज़ूरों दोरा बताएगे जगा पर तोड़ फोड़ करके सोने की इंटें और सारा काला धन निकाल लेती है गलत धंक से पैसा कमाने के आरोप में रामु और उसकी बीवी को जेल हो जाती है बास का रिक्षा रामु शहर में एक साइकल बनाने वाली कमपनी में काम किया करता था वो कमपनी साइकल के साइकल रिक्षा भी बनाती थी और रामू उस कमपनी में साइकल रिक्षा बनाया करता था वो एक बहुत ही अच्छा कारीगर था वो बहुत ही मजबूत और अच्छे रिक्षा बनाया करता था कमपनी में सभी उसकी तारीफ किया करते थे लेकिन वैश्विक महमारी फैलने के कारण कमपनी को अपने मुराजमियों की छटनी करनी पड़ी और उन्हें रामू को भी निकालना पड़ा कमपनी के मेनेजर ने बड़े ही दुखी मन से रामू को हिसाब देते हुए कहा भई रामू हमें तुम्हें निकालते हुए बहुत दुख लग रहा है लेकिन क्या करे तुम देखी रहे हो काम कितना कम हो गया है अब हमें लगता है कमपनी बंद ही करनी पड़ेगी हम तुम्हें तुम्हारे जितने पैसे बंदे थे उसे ज्यादा ही दे रहे हैं मुझे उमीद है कि तुम जरूर कोई अच्छा काम कर लोगे जी साहब आपका बहुत बहुत धन्यवाद मैं कमपनी की मजबूरी समझता हूँ लेकिन साहब अगर आपको कभी भी मेरी जरूरत हो आप मुझे बुला लीजिए हाँ रामू अगर कभी कमपनी खुलेगी तो हम तुम्हें पहले बुलाएंगे रामू बड़े दुखी मन से अपने गाउं वापिस आ जाता है और गाउं में ही कोई नया धंदा करने की सोच लेता है एक दिन वो टीवी पर न्यूस सुनता है कि सरकार नएने स्टार्टप बनाने वालों को प्रुत्साहन दे रही है रामू भी कुछ नया काम करने की सोच लेता है एक दिन जब वो गाउं में घूम रहा था तो गाउं में बांस का जंगल देखकर उसे एक आईडिया आया और उसने बांस का रिक्षा बनाने की ठान ली वो जंगल से छांट छांट कर बांस लाकर रिक्षा के पुर्जे बनाने लगा गाउं के सभी लोग उसका मजा कुड़ाने लगे अरे रामो बचुआ पगला गए हो क्या बांस का भी भलागव रिक्षा बनता है क्या लगता है अपनी बुद्धी शेहर ही जोड़ाए हो काहे पैसा खराब कर रहे हो नहीं काका देखना एक दिन में अपने उपाए में सफल हो जाऊंगा फिर तुम ही मेरी तारीव करोगे आँ आँ देख लेंगे वो दिन कब आएगा रामू की लगन और मेहनत रंग लाए और एक दिनो बांस का बना रिक्षा लेकर गाओं के बाजार में निकला सभी लोग हैरान हो गए तुमकी रिक्षा पुरा बांस का बना हुआ था बांस के पहिये, बांस का पैडल, बांस की बोड़ी, बांस की बैठने की जगा सभी लोग हैरानी से देखने लगे और उसकी तारीफ करने लगे अरे वह रामू तुमने तो सच में बांस का रिक्षा बना दिया क्या हम इस पर बैठ सकते हैं हाँ काका निश्चिंद होकर बैठिये, ये तूटेगा नहीं और रामू ने अपना बांस का बनाया रिक्षा शहर में हुनर हाट में पेश किया उसका बांस का बनाया रिक्षा देखकर सभी लोगों ने उसकी तारीफ की और सरकार ने उसके स्टार्ट अप को मनजूरी दे दी उसके बनाया बांस का रिक्षा धरा धर्ड बितने लगे देश में ही नहीं उसके बनाया बांस के रिक्षा की डिमांड विदेशों में भी होने लगी